हे गाई वेलेकम बैक मैं यूटूब चैनल तो आज मैं आपको बताना वाला है कि आप किस तरह से किसी भी पोट्रेट पर गिरिट मैथट की हैल्प से गिरिट बना सकते हो एक बिगिनर्स को ये वीडियो देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इसके लिए आपके फोन मे कोई भी गिरिट अप होना चाहिए दैन उसके बाद आपको उसे इस तरह से ओपन कर लेना है दैन दोस्तो इस गिरिट अप में यहाँ पर कोरनर पे एक ओप्शन है उसको आपको इस तरह से किलिक करना है या आपको आपके फोन के जो गैलरी होती है उस में लेकर जाएगा और इसमें जहां पर भी आपका reference है उसको इस तरह से select कर लेना है और देखें इस पर इस grid आप ने automatically grid बना के दे दिया है लेकिन यह grid सही नहीं है क्योंकि दोस्तो इसका एक एक box square नहीं है और इसका एक box square बनाने के लिए हमें यहां पर click करना होगा यहich 2003 वह यह तो दिखें अब यह square नहीं बना है अब दोस्तो मैं दोस्तों संदेशा है लेकिन यह जो grid की लाइनिंग है बहुत जादा मोटी है इसको कम करने के लिए हमें यहाँ पर click करना है then इसके बाद यहाँ पर हमें one number put on करना है और आप देख सकते हैं इस grid की line भी बहुत ज्यादा बारीक हो चुकी है तो आप इस तरह से grid बना सकते हो और यह एकदम perfect grid है दोस्तों अब इस photo को आप save कैसे कर सकते हूं मैं आपको बताने वालों आपको दोस्तों second number पर click करना था और दोस्तों यह आपको photo को save करके देदेगा और आप अपनी gallery में जाकर चेक कर रेज़ेगा यह photo save हो चुका है देखिए यह रहा अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगे कि आप इसको एतरी साइज के paper पर किस तर से margin करके grid लगा सकते हो दोस्तों किसी भी एतरी साइज के paper या कोई भी size का paper होता है दोस्तों paper पर grid बनाने के लिए जो हमारा paper होता है हमें उसकी लंबाई वे चोड़ाई का पता होना चाहिए दोस्तो एथिरी साइज के पेपर की जो लंबाई पे चोड़ाई होती है वो 29 and half होती है और 42 होती है और दोस्तो अब हमें इन दोनों संक्या को ऐसी संक्या से भाग करना है जिससे कि ये दोनों पूरी-पूरी कट जाएं और दोस्तो 29,2 से नहीं कट सकता है तो इसलिए हम इसमें से डेड़ पॉइंट कम कर देंगे तो ये 28 बचेगा और ये 42 इसी तरह से रखना है अब दोस्तो जब हम 28 को 2 से भाग करेंगे तो 40 आएगा 14 और जब हम 42 को 2 से भाग करेंगे तो दोस्तो 21 आएगा इसका मतलब है दोस्तो जो हमारे A3 Size का पेपर है इधर साइड हमारे 14 बोक्स होंगे और दोस्तो इस तरह से हमारे 21 बोक्स होंगे अब दोस्तो मैंने आदा सेंटीमेटर का मारेजन इधर छोड़ा है दैन इसके बाद इस स्केल को इस लाइनिंग पर रखकर 28 तक इस तरह से मारेजन करके इसको इस तरह से मारेजन कर लिया है अब दोस्तो आपको स्केल को इस तरह से इस लाइनिंग पर रखना है और इस तरह से 22 सेंटीमेटर का इस तरह से मारेजन करना है और दोस्तो इस मारेजन आपको बहुत ही अच्छे से करना है जब आप इस मारेजन को अच्छे से करोगे तभी गिरिड अच्छे से बन पाए करना है दो-दो सेन्टीम्टर का चारा तोरफ आपको दो-दो सेन्टीम्टर का ही मार्जन करना है ह cava कि अब दोस्तों हमारा स्केल थोड़ा छोटब है और पेपर का जो Tenemos थोड़ा बड़ा है तो हमें पेपर का जो बीच का सेंटर है इस तरसे एक lining खीचनी होगी इस तरसे आपको एक lining खीच लेनी है then ीसके बाद आपको इस lining पर भी इसी तरह से 22cm का margin करना है अब आपको scale को इस पहले पुइंट पर रखना है देनस के बाद इधर भी पहले पोइंट पर रखना है और इस तरह से लाइनिंग खीचनी है देखे इस तरह से और से में ही प्रोसेस आपको हर एक पोइंट पर इसकेल रखना है और इस तरह से लाइनिंग खीचनी है दोस्तो अब आप देख सकते हो एकदम कितना ज़्यादा परफेक्ट और एकदम स्क्वाइर गिरिड बना है आप भी इसी की हेल्प से अच्छे से स्क्वाइर गिरिड बना सकते हो आई होग दोस्तो इस गिरिड मेथड की हेल्प से आपने पोट्रेट पर गिरिड बनाना सीखा होगा और दोस्तो अगली वीड़ो में मैं आपको बताऊँगा कि आप किस तरह से इस गिरिड मेथड की हेल्प से किसी भी पोट्रेट को इजिली ड्रो कर सकते हो वो भी बहुत ज़्यादा जरूर है दोस्तो उस वीडियो का वेट कीजेगा और अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजे साथ में बैल एकन को भी दबा दीजे जिससे की आने वाला नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें थाइम पर वाजिए टीजे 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 पूर्ण्स